Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं और मेरी वीडियोस को देखते हैं तो आपको पता होगा कि अभी मैं यूनिट टू सॉरी यूनिट फोर को डिस्कस कर रही हूँ, जो कि आपका मेज़रमेंट ऑफ central tendency है। ये आपका b.ed 3rd semester का जो सब्जेक्ट है measurement and evaluation in education, उसका यूनिट फोर है। इस यूनिट का जो फर्स्ट टॉपिक था अब मीन, वो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। इसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप उसको देख लीजिएगा। अगर आप उसको पहले देख करके फिर ये वीडियोस देखेंगे तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो आज की वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे जो कि Median है। अगर आपने मीन समझ लिया, आपको मीन समझ में आ गया, तो आपको Median भी आराम से समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये central tendency को मेज़र करने का दूसरा मेथड है। तो बिना टाइम को वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं इस वाले टॉपिक को। इस टॉपिक में मैं वही बताऊंगी जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा मैं इसको लंबा चौड़ा नहीं खींचूंगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Median होता क्या है। अगर मैं अपने वर्ड्स में बोलूँ तो Median होता है आपकी मिड वैल्यू। जो आपकी स्टैटिस्टिकल सीरीज़ होती है उस सीरीज़ में जो आपकी मिड की वैल्यू होती है उसे ही हम Median बोलते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ कि आपको यहाँ पर एक सीरीज़ दी हुई है, जैसे कि नाइन है, टेन है, फिफ्टीन है, एटीन है एंड ट्वेंटी फाइव है। तो ये इसमें से आपकी अगर मैं हाफ इधर निकाल दूं और हाफ इधर कर दूं, देखिए मैंने बराबर इक्वल डिवाइड किया है, दो इधर डिजिट ले लिए हैं, दो इधर के डिजिट ले लिए हैं, तो हमारे बीच में जो बचता है फिफ्टीन, वही हमारी मिड वैल्यू होती है और इस मिड वैल्यू को ही हम Median बोलते हैं। ठीक है, I hope ये आपको क्लियर हो गया हो। तो बस सिंपल अगर आपसे पूछा जाए Median क्या है तो Median आपकी मिड वैल्यू ही है। इसके बाद में नेक्स्ट हम देख लेते हैं, The median is the middle value in a list order from lowest to largest. Lowest to largest से मतलब आपको जो भी सीरीज़ दी हुई होगी ना, उसको आपको या तो असेंडिंग ऑर्डर में सेट करना होगा या तो डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करना होगा। ऐसे ही जम्बल्ड में आप उसको सॉल्व नहीं करोगे। मीन में हम ऐसा नहीं करते थे, हम असेंडिंग टू डिसेंडिंग उसको नहीं एडजस्ट करते थे, बट अगर यहाँ पे आप असेंडिंग टू डिसेंडिंग या डिसेंडिंग टू असेंडिंग उसको नहीं एडजस्ट करोगे ना तो आपका आंसर जो होगा वो रॉन्ग हो जाएगा। तो सबसे पहला आपको काम करना होता है कि आपको जो आपकी सीरीज़ गिवन है, जो आपके पास डाटा गिवन है, उसको आपको या तो असेंडिंग ऑर्डर में लगाना होगा या तो आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना होगा। इस चीज़ को हम आगे भी देखते हैं जब हम क्वेश्चंस करेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट आपका क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट है it is denoted by M और एम ई, मतलब मी। तो जैसे ही हम आपको बताए थे कि मीन में हम लोग क्या करते थे, हम उसको डिनोट करते थे एक्स बार से, उसी तरीके से Median को हम एम या मी से डिनोट करते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ Median के फॉर सॉरी Median के फॉर्मूले की, तो Median का फॉर्मूला होता है N plus one upon second item. कैसे? तो यहाँ पे जो मैंने आपको सीरीज़ दी थी अभी नाइन, ten and fifteen, eighteen and twenty five की। तो हम क्या करेंगे, हम इसमें वो वाला फॉर्मूला पुट करेंगे, जो फॉर्मूला आपको भी मैंने बताया, N plus one upon two का, ठीक है। तो इसमें कैसे हम निकालेंगे, यहाँ पे एन क्या है, मतलब नंबर ऑफ आइटम्स कितने हैं, फाइव हैं, इसमें हमको प्लस करना है वन, देन अपॉन टू। तो हम क्या करेंगे, इसको जब हम इसको ऐड करेंगे तो ये, आ, ये बन जाएगा आपका सिक्स अपॉन टू, कट करने पे ये आपका आ जाएगा थ्री। तो जो इसकी थर्ड वैल्यू है, ठीक है ना, वो आपका इसका Median होगा। तो यहाँ पे थर्ड वैल्यू आपकी क्या है, फिफ्टीन है। तो अभी हमने देखा था पहले वाला जो मैंने डायरेक्ट बताया था उसमें भी हमारा मिड वैल्यू फिफ्टीन आ रही थी और ये वाले में भी अपनी मिड वैल्यू फिफ्टीन ही आ रही है, ठीक है। यहाँ पे ये जो है ना, ये आपका, आप चाहो तो ऐसे ऑर्डर में प्लेस करके चाहो तो डायरेक्ट भी मिड वैल्यू निकाल सकते हो, लेकिन ये चीज़ तब पॉसिबल होगी जब आपकी जो सीरीज़ होगी ना, वो सीरीज़ आपकी ऑड होगी। जब सीरीज़ ऑड होगी तब हमें निकालने में आसानी होगी, लेकिन जब सीरीज़ इवन हो जाएगी ना तो ये वाला फॉर्मूला भी नहीं लगेगा, फिर फॉर्मूला भी आपका दूसरा लगेगा। तो अभी जब हम इंडिविजुअल सीरीज़ की बात करेंगे ना तो उसमें हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे डिटेल में। अभी तो हम इसमें से कुछ पॉइंट्स देख रहे हैं। अब आ जाते हैं हम इसकी डेफिनेशन पे। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। आपको एक डेफिनेशन आनी चाहिए, अगर आपका सब्जेक्टिव टाइप पेपर है तो आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। The median is that value which divides a series so that one half or more of the items are equal to or less than it and one half or more to the items are equal to greater than it. मतलब आपको हाफ हाफ डिवाइड कर लेनी है और जो मिड की वैल्यू बचेगी ना वही आपका Median होगा। तो ये जो दिया हुआ है इस डेफिनेशन को वो दिया है प्रोफेसर एल आर कॉर्नर ने। I hope आपको ये वाला जो स्लाइड था इस पे जो कुछ भी लिखा है वो मैंने क्लियर करा दिया होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो नेक्स्ट स्लाइड पे आपके आ जाते हैं methods of calculation of median. Same methods हैं जैसे आपने मीन में देखे थे ना, वैसे ही तीनों मेथड्स हैं, इंडिविजुअल, डिस्क्रीट एंड कॉन्टिन्यूअस। आपने अगर पहली वाली वीडियो नहीं देखी है ना मीन वाली, तो आप वो वाली इसका फर्स्ट पार्ट जा करके देख लीजिए, तो आपको बहुत सारी चीज़ें जो होंगी ना क्लियर हो जाएंगी जो यहाँ से छूटी होंगी, क्योंकि ये सब कुछ मैंने वहाँ पे बताया था। तो यहाँ पे भी मैं ज़रा सा ऐसे मतलब revise करा देती हूँ। मैंने बताया था जो इंडिविजुअल सीरीज़ होती है वहाँ पे हमें सिर्फ एक्स देखने को मिलता है। डिस्क्रीट सीरीज़ में हमें एक्स के साथ में फ्रीक्वेंसी भी देखने को मिलती है एंड कंटिन्यूस सीरीज़ में हमें इंटरवल्स देखने को मिलते हैं, लाइक दिस। ओके, अभी जब हम आगे पढ़ेंगे तो ये थोड़ा आपको और सही से क्लियर हो जाएगा कि क्या होता है, और अगर तब भी नहीं क्लियर होता तो आप प्लीज़ मीन वाली वीडियो जा कर के देख लीजिएगा। तो ये तो ईजी था।
इसके बाद में हम नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इंडिविजुअल सीरीज़ में जो क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व कैसे करते हैं। आपको क्वेश्चंस भी आ सकते हैं आपके एग्जाम में सॉल्व करने के लिए टेन मार्क्स में, और आपको हो सकता है दे दिया जाए लॉन्ग आंसर लिखने को, तो उसमें भी तो आप मीन को क्या ही, आप अपने क्वेश्चंस भी तो करके दिखाओगे ना उसको, और अपने आंसर को और लॉन्ग दिखाने के लिए। तो इसलिए आपको आना चाहिए कि जो भी मेथड्स हैं उससे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले इंडिविजुअल सीरीज़ में हम बात कर लेते हैं कि होती क्या है। तो अभी मैंने आपको बताया ना कि इसमें सिर्फ एक्स गिवन होते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको सिर्फ आ, मतलब एक्स ही सीरीज़ में गिवन है, इसके अलावा इसके बराबर में और कुछ नहीं दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया है वो है the following series show marks in economic of eleven student of class eleventh, find the median marks. इसमें क्या गया, इलेवन बच्चों के मतलब क्लास इलेवेंथ के इलेवन स्टूडेंट्स के इकोनॉमिक्स के मार्क्स दिए गए हैं और कहा गया है कि इनको Median इनका निकालिए, ठीक है। तो ये आपको मार्क्स गिवन है seventeen, thirty two, thirty five, thirty three, fifteen and so on. ये टोटल इलेवन है। तो अब अगर आपको याद होगा कि मैंने आपको क्या बताया था वहाँ पे कि जब इवन होता है ना तो हमारे लिए, जब ऑड होता है ना तो हमारे लिए हम डायरेक्ट भी इसमें से Median को निकाल सकते हैं बिना किसी फॉर्मूले के ही। लेकिन यहाँ पे तो हमें प्रूव करना है ना, मतलब हमें दिखाना है कि हमें फार्मूला भी पता है और हम उसको अपने आंसर को लॉन्ग कर रहे हैं, तो हमको वहाँ पे सब कुछ करके दिखाना होगा। तो सब आ, मतलब सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले आपको बताया था कि इस जो ये जो सीरीज़ दी हुई है ना, इसको सबसे पहले आपको या तो आप असेंडिंग ऑर्डर में कर लो या तो आप इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट कर लो। मतलब या तो आप छोटे नंबर से लेकर के बड़े नंबर तक लिखो या तो आप बड़े नंबर से छोटे नंबर तक लिखो, ठीक है। बट ये जो उलझी पुलझी पड़ी है, जैसे सेवनटीन पहले आ गया, फिर थर्टी टू आ गया, फिर ये देखिए फिफ्टीन बाद में आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं, आपको एक सीक्वेंस में लिखना है। जैसे पहले टेन आएगा, फिर इलेवन आएगा, फिर फिफ्टीन, फिर सेवनटीन, इस तरह से। I think अभी ये आपको क्लियर है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, जो भी मैंने आपको बताया, या तो आप ऐसे असेंडिंग ऑर्डर में कर लो, असेंडिंग मीन्स छोटे से बड़े की तरफ, देखिए टेन टू फोर्टी वन गए हैं हम, डिसेंडिंग कर लो या फिर फोर्टी वन से आप टेन की तरफ कर लो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कर लेनी है। अब ये ऑड वाली सीरीज़ है, तो ऑड वाली सीरीज़ के लिए मैंने आपको फार्मूला बताया था N plus one upon two. तो सिंपल हमें यहाँ पे देखना है कि नंबर कितने हैं। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे नंबर इलेवन है, वहाँ क्वेश्चन में भी लिखा था, और upon sorry plus one upon two करोगे तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन टू। जब हम इसको कट करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स। तो जो हमारी सिक्स्थ वैल्यू है ना, वही हमारी Median होगी। तो ये देखिए सिक्स्थ वैल्यू हमारी क्या है, ट्वेंटी वन है। तो आप देखो, आप असेंडिंग ऑर्डर में देखो तब भी सिक्स्थ में ट्वेंटी वन आ रहा है, एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में देखोगे तब भी सिक्स्थ की पोजीशन पे ट्वेंटी वन ही आ रहा है, ठीक है। तो ये आपका है इंडिविजुअल का एक।
इसका दूसरा ये है कि जब आपके पास में इवन सीरीज़ आ जाती है, मतलब अगर यहाँ पे इलेवन की जगह ट्वेल्व होता तो हम कैसे सॉल्व करते। तो जब ये आप ये वाला फॉर्मूला लगाओगे ना इवन सीरीज़ में, इस तरह वाले में इवन इवन ऑड आपको पता है, अगर आप इवन वाले में ये फॉर्मूला लगाओगे तो आपका आंसर नहीं आएगा, उसका फॉर्मूला दूसरा होता है। तो उसके फॉर्मूले को मैं आपको बता देती हूँ कि उसका फॉर्मूला यहाँ पे क्या है। तो यहाँ पे मैं इवन वाला क्वेश्चन लगाना भूल गई हूँ, मेरे पास यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिख देती हूँ। तो मान लेते हैं मैंने यहाँ पे एक सीरीज़ ली है जिसमें आपकी जो सीरीज़ गिवन है वो है twelve, eighteen, nine and twenty five. तो इसको हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले तो हम असेंडिंग ऑर्डर में लगा लेंगे। तो असेंडिंग ऑर्डर में ये आपकी बनेगी nine, twelve, eighteen and twenty five. तो यहाँ पे जब जो Median निकालने का फॉर्मूला है ना, तो Median निकालने का जो फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा आपका N upon two, then plus करेंगे हम N upon two plus one upon two, ये आपका फॉर्मूला लग जाएगा। तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर हम सॉल्व करते हैं तो देखते हैं कि हमारा आंसर क्या आता है। इतना स्पेस नहीं है तो मैं यहाँ पे फॉर्मूले को इरेज कर दे रही हूँ। फॉर्मूला मैं यहाँ लिख दूँ क्योंकि होगा तो आप लोगों को ज़्यादा हेल्प मिलेगी। N plus one upon two then upon में टू, ठीक है। तो ये फॉर्मूला था। तो एन की जगह पे हमें क्या लिखना है, फोर, क्योंकि नंबर ऑफ वैल्यू फोर है, upon two plus four plus one upon two and then two. तो अगर हम इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ टू आएगा और यहाँ पे हमारा थ्री आएगा। तो ये क्या बन जाएगा हमारा two plus three upon two. तो यहाँ पे जो हमारी second second and third value हमें उठानी है। तो सेकेंड वैल्यू अगर आप देखो तो ट्वेल्व है, तो हम ट्वेल्व ले लेंगे, एंड थर्ड वैल्यू हमारी कितनी है, थर्ड वैल्यू हमारी एटीन है, तो हम एटीन्थ वैल्यू ले लेंगे और अपॉन टू कर देंगे। तो हम इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा थर्टी, थर्टी अपॉन टू आपका क्या हो जाएगा फिफ्टीन। तो जो हमारा फिफ्टीन है ना वो यहाँ पे Median होगा, ठीक है। ये गिवन तो नहीं है आपको इस सीरीज़ में, लेकिन यहाँ पे जो Median होगा ना, एम होगा जो, वो आपका फिफ्टीन ही आएगा। अब आ जाते हैं डिस्क्रीट सीरीज़ पे। डिस्क्रीट सीरीज़ में मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे एक्स के साथ में आपको फ्रीक्वेंसी भी देखने को मिलती है। तो अगर आप इस क्वेश्चन को देखो तो आप देखोगे कि यहाँ पे, वहाँ पे सिर्फ आपको एक्स ही देखने को मिल रहा था और यहाँ पे एक्स के साथ आपको फ्रीक्वेंसी भी देखने को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो आपका फॉर्मूला वो यूज़ होगा वो आपका यही फॉर्मूला यूज़ होगा। लेकिन अब यहाँ वहाँ पे तो सिर्फ एक्स गिवन था, लेकिन यहाँ पे फ्रीक्वेंसी भी गिवन है। तो आपको अगर फ्रीक्वेंसी भी गिवन होगी तो आपको हमेशा क्या निकालनी होगी, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी होगी, मतलब सी एफ आपको निकालना होगा। अब आपको सी एफ कैसे निकालना है वो मैं आपको सिखा देती हूँ, आ जाइए। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने एक्स को नोट कर लेना है, आपको अपनी फ्रीक्वेंसी को नोट कर लेना है।
अब हम यहाँ पे सिंपल फ्रीक्वेंसी को कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी में चेंज करेंगे। तो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी को चेंज करने के लिए कुछ नहीं करना होता, जो आपकी फ्रीक्वेंसी होती है ना उसी में हमको जो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आई होती है उसकी ऊपर वाली को ऐड कर देते हैं। तो जैसे यहाँ पे टू उसके ऊपर कुछ था नहीं तो हमने डायरेक्ट टू लिख दिया। थ्री के साथ में हमने क्या किया, ये वाले टू को ऐड कर दिया तो हमें फाइव मिल गया। अब हम एट के साथ में क्या करेंगे, ऊपर वाली कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी को ऐड कर देंगे। देन हम टेन के साथ में भी क्या करेंगे, उसके ऊपर वाली। तो हमें बस यही करना है कि जो एक कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का हमारा आंसर आएगा ना, जो हमारा एक कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी होगी ना, उसको हम दूसरी वाली सिंपल फ्रीक्वेंसी के साथ में बस ऐड कर देंगे तो हमको सबकी कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकल के आ जाएगी। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पे नंबर ऑफ़ आइटम्स तो दिए ही हुए हैं तो हम लोग कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी क्यों निकाल रहे हैं। तो हम लोग कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी बस इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि हमारा यहाँ पे जो आ, मतलब आंसर होगा ना, जो Median होगा ना, वो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी ही शो करेगी, उसी से हमें पता चलेगा कि हमारा Median क्या है। तो आइए अब देख लेते हैं कि इसको सॉल्व कैसे करना है। तो हमें क्या करना है, हमें सिंपल यहाँ पे अपना n plus one upon two वाला फॉर्मूला लगा देना है, जहाँ पे एन की वैल्यू है seventy five plus one upon two, तो ये बन जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स अपॉन टू। इसको हम जब कैंसिल करेंगे तो हमें मिल जाएगा थर्टी एट। तो आप देख रहे हो कि जो आपका थर्टी एट है वो क्या है, ये थर्टी फाइव के बाद thirty six and thirty seven thirty eight ये सब आएगा ना, तो इसलिए जो हमारा थर्टी एट आ रहा है उसको हम इस वाली कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी को ही मानेंगे और जो आपका फिर आंसर आ जाएगा वो इसके आगे ये सेवन आ जाएगा। तो यहाँ पे जो Median होगा वो सेवन होगा। चलिए अब बात कर लेते हैं हम कॉन्टिन्यूस सीरीज़ की। कॉन्टिन्यूस सीरीज़ में हमारे इंटरवल्स होते हैं, क्लास इंटरवल्स आपको मैंने बताया था जब मेथड वाला बता रही थी। तो यहाँ पे आपको क्लास इंटरवल्स देखने को मिलते हैं, जैसे ज़ीरो टू टेन दिया है, ten to twenty, twenty to thirty, इस तरीके से आपको क्लास इंटरवल्स देखने को मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे वेजेस रेट दिए गए हैं ज़ीरो से ten, ten to twenty, twenty to thirty. फिर नंबर ऑफ़ वर्कर्स दिए हैं, जैसे ट्वेंटी टू वर्कर्स के ज़ीरो से टेन तक वेजेस हैं एंड थर्टी एट वर्कर्स के टेन टू ट्वेंटी वेज तक वेजेस हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ पे डाटा गिवन है। अब हमें इसका Median निकालना है, तो इसका Median कैसे निकलेगा, तो यहाँ पे भी हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे भी आप देख रहे हो आपको फ्रीक्वेंसी गिवन है, ये आपका एक्स है, ये आपकी फ्रीक्वेंसी है। तो यहाँ पे भी आपको बस सी एफ निकाल लेना है। सी एफ निकालना आप सीख ही गए हैं। बस यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक डिफरेंस है कि यहाँ पे जो आपका फॉर्मूला है ना, वो फॉर्मूला आपका थोड़ा सा चेंज है। तो यहाँ पे आपको जो फॉर्मूला लगाना है ना, वो आपको लगाना है L one plus N upon two.
minus C F, C F आपका यही कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, देन आपका अपॉन एफ इंटू आई। ठीक है, ये आपका फॉर्मूला है कंटिन्यूस सीरीज़ का Median में। थोड़ा सा लेंदी, मतलब बहुत थोड़ा बड़ा फॉर्मूला है, बट जब आप क्वेश्चंस करोगे तो याद हो जाएगा।
तो ये आपका कंटिन्यूस सीरीज़ का क्वेश्चन है। यहाँ पे जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था वो बताया था M is equal to L one plus N upon two minus C F upon two into I. तो ये हमारा फॉर्मूला है। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, तो सबसे पहले हमको यहाँ पे कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी होगी। कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालने मैंने आपको बताई थी कि हमें क्या करना होता है, सिंपल फ्रीक्वेंसी को जो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आई होती है उसके साथ में ऐड कर देना होता है। तो जब यहाँ पे फर्स्ट वाले में तो आपका एज इट इज़ 22 रहेगा, सेकंड में हम क्या करेंगे, 22 में ही हम जब 38 को ऐड कर देंगे तो हमें 60 मिल जाएगा। फिर हम 60 में 46 को ऐड करेंगे तो हमें 106 मिल जाएगा। इसी तरीके से हम बाकी की फ्रीक्वेंसी भी निकाल लेंगे। अब हमें सबसे पहले क्या करना होता है, हमें सबसे पहले यहाँ पे एन अपॉन टू निकालना होता है। जब हम एन अपॉन टू निकाल लेंगे ना तो हम तभी आगे का प्रोसेस कर पाएंगे और इस फॉर्मूले का यूज़ कर पाएंगे। तो एन अपॉन टू निकालने के लिए हमें एन निकाल, एन पता होना चाहिए। एन यहाँ पे आपको गिवन है 161, तो हम क्या करेंगे 161 अपॉन टू कर देंगे और हमें यहाँ पे जो आइटम मिलेगा वो यहाँ पे हमें मिलेगा 80.5 आइटम। बस हमें इस वैल्यू को अब अपने एन अपॉन टू वाले फॉर्मूले की जगह पे पुट कर देना है और इसी की मदद से हम क्या करेंगे, बाकी चीज़ों को भी फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा इरेज कर देती हूँ जिससे आपको ये क्वेश्चन विजिबल हो जाए। तो हमारा जो एन अपॉन टू आया था वो आया था एट्टी पॉइंट फिफ्थ आइटम। तो अब हम क्या करेंगे, इसी के अकॉर्डिंग इसमें से चीज़ों को देखेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें चाहिए एल वन। तो एल वन में हम कौन सा लेंगे, यहाँ पे तो आपको सारे लोअर केसेस दिखाई दे रहे हैं ना, ज़ीरो भी है, टेन भी है, थर्टी भी, फोर्टी भी है। तो हमें क्या करना है, हमको इसकी हेल्प से ही एल वन निकालना है। तो इसकी हेल्प से एल वन कैसे निकलेगा, तो यहाँ पे हम क्या लेते हैं, हम लोअर केस ही लेते हैं। तो अगर हम देखें तो जो हमारा एट्टी है ना, वो एट्टी हमारा किसकी मिड में आ रहा है, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी के sixty two one zero six के मिड में आ रहा है। तो हम यहाँ से इसका लोअर केस ले लेंगे जो कि हमारा सिक्सटी हो जाएगा। इसके बाद में जो इसकी जो फ्रीक्वेंसी बनेगी वो फोर्टी सिक्स आएगी और इसका जो हमारा एल वन बनेगा वो आएगा ट्वेंटी टू थर्टी वाली सीरीज़ में से, जिसमें से हम ट्वेंटी को लेंगे क्योंकि ट्वेंटी ही हमारा लोअर केस है, थर्टी हमारा अपर केस होता है। तो हम अपर केस को नहीं लेते, अपर केस को हम एल टू से रिप्रेजेंट करते हैं।
आपको हमने Median वाले वीडियो में ये चीज़ को बताया हुआ है। तो अब आप देख रहे हो हमें सब कुछ मिल गया। अब हमारे पास बचा है सिर्फ आई, जो हमारे फॉर्मूले में था। आई जो आपका ये दोनों के बीच की वैल्यू होती है ना, लोअर केस एंड आपके अपर केस की, वही हमारा आई होता है। तो यहाँ पे आई हमें मिल जाएगा टेन। तो चलते हैं सारी चीज़ों को हम अपने फॉर्मूले पे पुट कर देते हैं, फिर देखते हैं क्या आंसर आता है। फिर से मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिखूँगी, M is equal to N one plus N upon two minus C F upon frequency into I. ठीक, तो अभी हम तो एम निकालना ही है। हम यहाँ पे एल वन क्या लेंगे, अभी बताया था मैंने आपको, ट्वेंटी एल वन लेंगे हम, प्लस एन अपॉन टू हमारा कितना है, आपको डायरेक्ट जो आपने एन अपॉन टू निकाला है ना, आप वही पुट कर दो, तो एटी पॉइंट फाइव। देन हम क्या करेंगे, माइनस में सी एफ करेंगे। सी एफ हमने कौन सा लिया था, सिक्सटी लिया था, सिक्सटी हो गया, अपॉन आपका फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हमारी कौन सी वाली थी, फोर्टी सिक्स वाली थी, एंड इंटू आई, आई अभी मैंने आपको बताया डिफरेंस होता है, तो हम यहाँ पे टेन लगा देंगे। तो जब हम इनको सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा twenty plus four point forty six. इनको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा twenty four point forty six. तो जो हमारा Median होगा ना एम, वो हमारा यही आंसर होगा। तो यहाँ पे मैंने आपको सारे मेथड्स बता दिए हैं और Median जो आपका टॉपिक है वो यहीं पे ख़त्म होता है। नेक्स्ट की वीडियो में मैं मोड वाला टॉपिक आपके साथ में डिस्कस करूँगी।